Hello friend, welcome back in my channel real one Madhu vlogger. तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि खून की कमी से क्या होता है, खून की कमी होने के कारण, खून की कमी होने के सिम्टम्स और खून की कमी दूर करने के कुछ घरेलू उपाय कि क्या खाने से हम खून की कमी दूर कर सकते हैं। तो ये सब आज हम अपने वीडियो में बात करेंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं ब्लड क्या है। ब्लड एक कनेक्टिंग टिश्यू है जो हमारी पूरी बॉडी को कनेक्ट करके रखता है, इसलिए ब्लड हमारी बॉडी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। और हमारे शरीर में जब खून की कमी हो जाती है तो कई गंभीर रोग हमें हो सकते हैं। अगर आप इस वीडियो पर नए हैं तो आज ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन के साथ, जिससे हमारी आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो दोस्तों, हमारे ब्लड में तीन तरह के सेल्स पाए जाते हैं, आरबीसी यानी रेड ब्लड सेल्स, डब्ल्यूबीसी यानी वाइट ब्लड सेल्स और एक होती है प्लेटलेट्स। इनमें से आरबीसी का निर्माण हमारे शरीर में आयरन द्वारा होता है। आरबीसी जो कि हीमोग्लोबिन बनाता है, ये हीमोग्लोबिन एक प्रकार का प्रोटीन है जो रेड ब्लड सेल्स बढ़ाने में मदद करता है। इसके साथ हीमोग्लोबिन हमारे शरीर में ऑक्सीजन कैरियर का भी काम करता है, यानी ये हमारे शरीर के सभी अंगों तक ऑक्सीजन पहुंचाता है। और जब शरीर में रेड ब्लड सेल्स कम हो जाते हैं तो इसे एनीमिया कहा जाता है, जिससे कई गंभीर समस्याएं हो सकती हैं। तो हम अब जानेंगे कि खून की कमी से क्या होता है, मतलब खून की कमी हो जाए तो हमारे शरीर में कौन-कौन से रोग होने का खतरा हो सकता है। जब शरीर में हीमोग्लोबिन का लेवल कम हो जाता है तो उसे एनीमिया कहा जाता है। शरीर में आयरन की कमी होने से हीमोग्लोबिन कम हो जाता है और हीमोग्लोबिन कम होने से शरीर के सभी अंगों तक ऑक्सीजन ठीक से नहीं पहुंच पाता है, जिसके कारण हृदय में ऑक्सीजन कम पहुंचता है और इसलिए दिल की धड़कन बढ़ सकती है। इससे दिल की बीमारियों का खतरा बढ़ सकता है और समस्या गंभीर होने पर हार्ट अटैक का भी खतरा हो सकता है। खून की कमी होने से मस्तिष्क की कार्य प्रणाली को बहुत नुकसान पहुंच सकता है, जैसे कि डिप्रेशन, याददाश्त कम होना और व्यवहार में चिड़चिड़ापन आना। प्रेगनेंसी वाली माताओं को भी उनकी बॉडी में भी और बेबी में भी दोनों में खून की कमी हो सकती है, जिसके कारण शिशु का जन्म समय से पहले होने का खतरा रहता है और शिशु का वजन बहुत कम भी हो सकता है डिलीवरी के टाइम में, और उसका मानसिक विकास भी ठीक से नहीं हो पाता, इसीलिए प्रेगनेंसी में आयरन की दवाइयाँ दी जाती हैं। चलिए जानते हैं क्यों होता है हमारे शरीर में खून की कमी। खून की कमी का पहला कारण है हमारे भोजन में पोषक तत्वों की कमी। जी हाँ, अगर आप सिर्फ पेट भर रहे हैं और आपके खाने में पोषण नहीं है तो आपके भोजन में और आपके भोजन में ये जो पोषक तत्व हैं वो होने बहुत ज़रूरी हैं और अगर ये सब नहीं होते हैं तो ये आपको खून की कमी की ओर ले जाता है। अगर किसी वजह से आपका बहुत खून बह जाए तो भी एनीमिया हो सकता है और बहुत ज़्यादा हैवी पीरियड्स महिलाओं में बहुत ज़्यादा हैवी पीरियड्स होने से भी एनीमिया हो सकता है। महिलाओं में मेनोपॉज के टाइम भी खून में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है। कुछ बीमारियाँ जैसे किडनी की बीमारी, लीवर की बीमारी और कैंसर जैसी बीमारी में भी खून की कमी हो जाती है। किसी किसी मैटर में थायराइड के मरीजों को भी कुछ स्थिति में एनीमिया हो सकता है। जिन लोगों की पाचन शक्ति कमज़ोर होती है या पेट के रोग होते हैं, इस वजह से भी एनीमिया हो सकता है। इसका कारण यह है कि हमारे खाए हुए भोजन से पर्याप्त मात्रा में पोषक तत्व बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं हो पा रहे हैं, जिससे एनीमिया हो सकता है। तो चलिए दोस्तों, आप जानते हैं लक्षण कि जब हम लोगों के शरीर में खून की कमी हो या एनीमिया हो हम लोगों को, तो हमारे शरीर में क्या-क्या लक्षण दिखाई देते हैं। अगर आपको हमेशा थकान, कमजोरी, सुस्ती, आलस महसूस होता है और शरीर में एनर्जी की कमी है और पूरी तरह से किसी काम में आप फोकस नहीं कर पा रहे हैं, तो ये एनीमिया के लक्षण हो सकते हैं। तो अगर ऐसे लक्षण आपको दिखते हैं तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। दोस्तों, यदि आप पूरा दिन काम करके थक गए हैं फिर भी आपको नींद आ रही है तो ये खून की कमी का लक्षण हो सकता है। यदि आपके नाखून थोड़े पीले से हैं और वो जल्दी जल्दी टूट जाते हैं या अपने आप गिर जाते हैं तो ये भी खून की कमी हो सकती है। यदि आपके आइज़ के नीचे काले डार्क सर्किल हैं तो भी खून की कमी हो सकती है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा रूखे और बेजान हो रहे हैं, तो ये भी खून की कमी हो सकती है। जब शरीर में खून की कमी हो जाए तो आँखों का कलर भी पीला सा दिखने लगता है, बॉडी भी हल्की सी पीली लगती है। अगर आप थोड़ा सा भी काम करते हैं तो थक जाते हैं तो भी खून की कमी हो सकती है। इसमें सांस भी फूलती है आपकी। यदि आपके शरीर में कहीं पर भी अचानक से सूजन हो या बदन दर्द रहता हो हमेशा, तो भी ये खून की कमी का लक्षण हो सकता है। तो चलिए आप जान लेते हैं कि इसे दूर कैसे करें। इसके लिए आप रोज़ाना जीरे का पानी पिएं, क्योंकि जीरे में आयरन बहुत होता है जो आपकी खून की कमी को दूर कर सकता है। और चुकंदर, पालक और जितने भी हरे साग हैं जैसे चौलाई, बथुआ, मेथी, इन सब सागों का सेवन आप ज़्यादा से ज़्यादा करें और गेहूं के जवारे का जूस पिएं। और अपने फलों में आपको क्या-क्या शामिल करना है, आपको एप्पल ले सकते हैं डेली और बनाना भी खा सकते हैं, और क्या खा सकते हैं आप? सोयाबीन और राजमा, इसका सेवन भी करें, इसमें भी हीमोग्लोबिन बहुत होता है। और खजूर, बादाम, किशमिश का सेवन करें। अनार और एप्पल बनाना में खूब आयरन होता है, इसका भी प्रयोग आप कर सकते हैं। बथुआ, पालक, चौलाई, हरे सब्जी का प्रयोग ज़रूर करें। एनीमिया कोई बीमारी नहीं है, बट लापरवाही करने से ये और बीमारियों को अपनी चपेट में ले लेती है। तो इसके लिए आपको ध्यान रखना है कि आपको अपने खाने से सिर्फ पेट नहीं भरना है, आपका खाना भले कम हो लेकिन ऐसा हो जो पोषक तत्वों से भरपूर हो, जिससे आपकी बॉडी में जो ब्लड है वो उसका लेवल कम नहीं होना चाहिए, एक नॉर्मल ब्लड जितना होना चाहिए वो बना रहना चाहिए। तो वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताएं। आपकी अपनी friend real one Madhu blogger. Okay, bye bye.